आपका दोस्त लेखक बिद्नेस को विछ डॉक्टर रुज्वल पढ़ निया में सबसे ज़्यादा महत्पुन कलाओं में से एक है बात्चेत की कलाओं लोग अक्सर आप कैसे बात कर रहे हैं इसी अधार पर आपका जज्ज्मेंट लेते हैं क्योंकि आपके बहुत क्लोज लोगों के अलावा इस भागम भागवरे यूग में किसी भारवाले के पास टाइम नहीं है कि आपके भीतर उतर के देखें मैं बात्चेत के चार नियम आज आपको बताने जा रहा हूँ यदि इन चार नियमों का आपने पालन कर लिया तो ये मान के चलिए कि आपकी तेजी से लोग परिता बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे और आपके विवाद कम होगे नियम एक, निंदा मत करो, आलोचना मत करो साथियों आजकल ऐसा लगता है मानो हर आदमी एक चाकू लेके घुम रहे है सरजरी करने के लिए कैची लेके घुम रहे है मैं आज आपसे पूछता हूँ, बिना कारण आपको किसी की निंदा या अलोचना की क्या जुर्रत है क्यों आप सारी दुनिया को सुधारना चाहते हो, क्यों आप जो मिलता है उसको कोई सजेशन देना चाहते हो क्यों आप हर किसी में कुछ मीन मेख निकालना चाहते हो याद रखिए आज एक बहुत बड़ी सला आपको देने जा रहा हूँ जिसको भी जादा सुधारने जाओगे वो आपका दुश्मन हो जाएगा आपकी संतान तक आपको बोल देगी पापा मैं तो जानती थी आप यही बोलोगे आपके बच्चे आपको बोल देगी मम्मी आप यही बोलने ही वाले हो आप हमेशा ऐसे ही बोलोगे मैं जानती थी क्योंकि कोई भी बार बार सुधारा जाना नहीं चाहता एक बार दो बार उसको ठीक लगता है जब तक कोई इन्वाइट नहीं करेंगे, आके मेरा आडिट करो, तब तक बिना मतलब निंदा ही मत करो, क्योंकि हर दूसरे आदमी की निंदा करने की कोई जरुरत ही नहीं है, उसको खुद मालू में हो क्या गडबड कर रहा है, उसके बावजूद भी ओगडबड कर रहा है दूसरा नियम, प्रशंशा जब भी करो, सब के बीच में करो, आलोचना अकेले में करो, रिजन, सब के बीच में आदमी को इज्यत बचाने का मौका दो, यदि आपने सब के बीच में गलत सिद्ध कर दिया, तो सामने वाला हो सकता है, आजीवन आपका दुश्मन हो जाए, कितनी बार छोटे मोटे समाजी गुरूप में, रिष्टेदारों के गुरूप में बैठा रहता हूँ, कई लोग मेरे सामने गलत बात करते रहते हैं, मैं मुह बंद करके बैठा रहता हूँ, मेरी वाइफ मुझ से कहती, आपको तो पता था, वो गलत बोल रहा है, तो मैं अकसर कहता हूँ, उसको सही करके मेरे को क्या करना है, वो जिस दिन मेरे बात सही होने आएगा, उस दिन मैं सही कर दूँगा, यदि मेरे को वाकई में ऐसा लगा कि यह जो बात बोल रहा है, यह बहुत ज़्यादा गलत है, और इसका सही होना आवश्यक है, तो मैं उसको अ प्रशंशा सब के बीच में करो लोगों को लगना जी अरे वा ये तो प्रशंशा करने वाला जीव है सब की प्रशंशा करता है और वो व्यक्ति नहीं रहे तो और जादा करो लोग बुलेंगे आज वो आप पीछे में तारीप कर रहे थे पॉजिटिव चीज का सेंडविज बना लो, क्योंकि यदि आप लगतार किसी में उल्टा ही ढूरते रहोगे, और उसके पॉजिटिव को रिकागनाईज नहीं करोगे, वो आपके उल्टे को लेना बंद कर देगा, आप कितने अच्छे एडवाइजर क्यों नहीं हो, यदि अपने लगतार किसी की सर्जिरी करी, तो वो आपकी बेस्ट एडवाइस को भी लेना बंद कर देगा, तो जब भी अपने बच्चे को अपने जीवन साथ ही को लेना, आज ही जा के अपनी वाइफ यास्वेंट को दो तीन बार, पांच बार, एक ही दिन में उल्टा बोल के देखो और देखो साम को आपके साथ क्या तबाही होती है, और अपने बच्चे को बोल के देखो, दो-चार दिन बाद आपका बच्चा आपसे सीधे मूँ बात नहीं करेगा, जो इस टाफ दसो साल मूनी खोला, वो पलट के जवाब देदेगा, क्योंकि आप जब आते हैं कोई स्कूल ड्रैवर लेके आते हैं, अब जब आते हैं कोई कैची लेके आते हैं, आप उपर प्रसंशा करिए, ये काम तुमारा बहुत अच्छा है, ये भी तुमारा बहुत अच्छा है, ये वाली चीज को यदि थोड़ा से इंपरू कर लोगे न तो मज़ा जाएगा, बस एक बार, दो बार, तीन बार, और तीन-चार बार में ना सुधने ना, तो समझ लेना गदा है, और किसी गदे को खुब देर रगण-रगण के घिसने के बाद, अचानक आग खोलने जो घोड़ा नहीं हो जाता है, वो खाली साब गदा रहता है, ये बात अच्छे से ध्या सीमा तक ही आप इंप्रूव कर पाओगे, उस सीमा के परे वो तभी इंप्रूव होगा, जब उसके भीतर, खुद के भीतर बर्निंग डिजायर आएगा, और अंतिम नियम, दुनिया का ग्लोबल नियम, जादा सुनो, कम बोलो, भड़़ड़िया आदमी की कोई इज्यत न होने लगती है, और सामने वाला आपका तभी रिस्पेक्ट करेगा, वो आपको तभी अपना मानेगा, जब आप उसमें रूची लेंगे, आप उसमें तभी रूची ले पाएंगे, जब उसको ज़्यादा बोलने देंगे, और खुद कम बोलेंगे, यदि आप एक सेल्समे करते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सामने वाले को लगेगा, मेरे में कितना इंट्रेस्ट लेता है, आपको सबसे अच्छा दोस्त कौन लगता है, जो आपकी बाते सुनता है, यदि वो दोस्त ऐसा हो, जो बात बात में आपको बोले, अरे यार तु घलत बोला, अरे यार सुनो, कम बोलो, मत बोलो नहीं, कम बोलो, काम की बोलो, और जब अपनी बात सिद्ध करना और आप वक्ता उस वक्ता पूरे बोलो, ने तो नॉर्मल कन्वर्शेशन में जब बोलो, मिलियन डॉलर छोड़ो चिलर चवननी में क्यों दिमाग लगाना साथियों, यदी आपने बात्चीत की बाला शीख ली, तो समाजिक लेवल पर व्यापारिक लेवल पर, व्ययमसाईक लेवल पर कैरियर के लेवल पर, आपकी लोग पृता का ग्राफ 30G से बढ़ेगा, जैसे जैसे आप अपने घर में आपको वोट देने होला कोई नहीं मिलेगा और साथियों यदि ये वीडियो आपको किसी के माध्यम से मिला हो तो तुरंत उज्वल पाटने यूट्यूब चैनल को लाइक करें और यदि आपने लाइक किया हुआ है सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप तुर हुआ हुआ हुआ